हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने LG W ग्यारह एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन में आप जो है नोटिफिकेशन वाइब्रेशन सेटिंग को आप डिसेबल कैसे कर सकते हैं, यानी ऑफ कैसे कर सकते हैं, ठीक है। और ये नोटिफिकेशन वाइब्रेशन सेटिंग जो है डिसेबल होने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करती है, आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं। तो चलिए वीडियो को यहाँ पर स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन में सेटिंग पेज आपको ओपन करना है, ठीक है। सेटिंग पेज को ओपन कर लीजिए। सेटिंग पेज में आपको है ना नीचे आना है, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा ये एक्सेसिबिलिटी, एक्सेसिबिलिटी पे सेलेक्ट करना है। अब आपको एक्सेसिबिलिटी के इस पेज में है ना नीचे आना है, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा, ये ऑप्शन मिलेगा आपको ये वाला वाइब्रेशन एंड हैप्टिक स्ट्रेंथ, इसे आपको सेलेक्ट करना है। यहाँ पर आपको जो है ना अगले पेज में ऑप्शन मिलेगा नोटिफिकेशन वाइब्रेशन, इसे सेलेक्ट करना है। अब यहाँ पर नोटिफिकेशन वाइब्रेशन के इस पेज में आपको सेकंड ऑप्शन सेलेक्ट करना है ऑफ का, ठीक है। ऑफ के सामने सर्कल पे टिक मार्क लग जाएगा। तो इस तरीके से आपकी ये नोटिफिकेशन वाइब्रेशन सेटिंग डिसेबल हो जाएगी, ठीक है। अब ये नोटिफिकेशन वाइब्रेशन सेटिंग जो है डिसेबल होने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करती है ये मैं आपको बता देता हूँ। अगर आपके मोबाइल फ़ोन पे कोई भी नोटिफिकेशन आएगा ना तो आपका मोबाइल फ़ोन वाइब्रेट नहीं करेगा, सिर्फ नोटिफिकेशन की साउंड को क्रिएट करेगा आपका फ़ोन, लेकिन आपका फ़ोन जो है ना वाइब्रेट बिल्कुल भी नहीं होगा, क्योंकि आपने इस सेटिंग को ऑफ कर दिया है, ठीक है। तो ये सेटिंग जो है ना नोटिफिकेशन वाइब्रेशन सेटिंग, ये डिसेबल करने के बाद कुछ इस तरीके से काम करती है आपके LG W ग्यारह एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन में, ठीक है। अब मैं आपको ना ये बता देता हूँ कि कैसे आप ये नोटिफिकेशन वाइब्रेशन सेटिंग को आप अपने मोबाइल फ़ोन में, ठीक है, तो शॉर्टकट तरीके से कैसे ढूंढ सकते हैं इस सेटिंग को। इसके लिए आपको करना क्या होगा, आपको अपने फ़ोन में है ना सेटिंग पेज ओपन करना है, ठीक है। सेटिंग पेज में आपको सबसे ऊपर सर्च सेटिंग का ऑप्शन सेलेक्ट करना है और यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप करना है नोटिफिकेशन वाइब्रेशन, ठीक है। जो सेटिंग का नेम है ना वो आपको पूरा यहाँ पे टाइप कर देना है इस तरीके से, तो आपको नीचे की साइड ये ऑप्शन शो हो जाएगा। इसे आपको जो है सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फ़ोन आपको डायरेक्ट इस सेटिंग में लेकर आ जाएगा और इस सेटिंग को हाईलाइट करेगा। तो ये शॉर्टकट तरीका है इस सेटिंग को ढूंढने का आपके मोबाइल फ़ोन में।